नमस्कार सिक्सक साथियों, स्वागते आपका फिर एक बार में यूटूब चैनल टेक्निकल टेचर पर साथियों इस वीडियो में हम बात करेंगे दिव्यांग बच्चों को दिये जाने वाले विविन प्रकार के बत्तों के बारे में अगर आपके विद्यारे में कोई भी दिव्यांग बच्चा अधन रता है जिसका 40% या इससे अधिका प्रमान पत्र बना हुआ है तो आप कौन-कौन से बत्तों के फोरम उन बच्चों के बरवाएंगे किस प्रकार से आपको फोरम बरना है कहां से आपको फोरम प्राथ होगा कौन सा बच्चा किस फोरम के लिए योगता रखता है इन सब की संबुन जानकारी मैं इस वीडियो में आपको देने वाला हूँ तो आईए साथियों सुरू करते हैं वीडियो में हम बात कर रहे हैं किस प्रकार से आपको बत्ते के फोरम बरने हैं कौन सी स्रेणी में किस बच्चे का फोरम बरा जाना है और बच्चों को बत्ते दिलवाने के लिए क्या पातरता रहेंगी इन सब के समंद में हम इस वीडियो में चर्चा कर रहे हैं सबसे पहले हम बात करेंगे परिवेन बत्ते के बारे में परिवेन बत्ता किसी भी प्रकार की दिव्यांगता अगर बच्चे में है और उसका 40% या इससे अधिक का प्रमान पत्र बना हुआ है तो उसके लिए आपको परिवेन बत्ते का जो फोरम है वो उस बच्चे का भरव लिखना है जो भी उसके medical certificate में percentage लिखा हुआ है वो आप percentage लिखें उसकी जो भी disability है उसका नाम आपको लिखना है इसके बाद में आपको अपने P.O. का नाम block, school, आपका dice code इसके बाद में घर से विध्याले की दूरी आप बच्चे की लिखें इसमें दूरी की कोई बात देता नहीं है अगर बच्चे का school, बच्चे के घर के बिल्कुल पास में है तो भी उस बच्चे को पूरी रासे ब्रदान की जाएगी इसलिए आप दूरी की कोई बात देता नहीं है आप actual दूरी को यहां पर submit करें बच्चे का आदार नमर लिखें अगर आदार गार्ड बना इसके बाद IFC code, bank का नाम, branch इसके बाद में है वाहन का प्रकार जिससे विद्याले आने वे जाने की विवस्ता की जा सकती है अब अगर बच्चे का घर विद्याले से दूर है और बच्चा किसी वाहन से आता जाता है या फिर उसको वाहन से आने जाने की जुरूत है तो अगर बच्चा वीकल से आता है तो कितने रुपे उसके प्रती मेने की खर्च होंगे उसकी अनुमानी तरासी आपको यहाँ पर लिखनी है अगर अनुमानी तरासी का आपको पता नहीं है तो आप इसको blank छोड़ सकते हैं इसके बाद में है क्या पालक बाली का घर से विद विद्याले तक लाया ले जाया जाता है अगर बच्चा अकेले विद्याले आने में समर्थ है अकेला विद्याले नहीं आ सकता है तो उसका आप हान लिखें और किसके साथ में आता है उसका भी आप यहाँ पर लिख सकते हैं इसके बाद में हैं विद्याले का SMC SDMC खाता सं सब्मिट करनी है उसके बाद में अभी बावक के अस्ताक्षर चात्र चात्रा के अस्ताक्षर आपको यहां करवाने हैं अगर बच्चा अस्ताक्षर नहीं किर पाता है तो आप अमूठा भी यहां लगवा सकते हैं उसके बाद में हैं प्रमाणी करन इसमें संस्ता प्रदान क ये जाने की अनुसंसर करनी है क्योंकि अभी हाल ही में 400 रुपए प्रतिमा परिवेंग बत्ते के दिये जा रहे हैं इसके बाद में संसर प्रदान को अपने हस्ताक्सर करके विद्ध्याले के चाप यहां लगा देनी है और कारेले उपियों का जो फॉर्मेट है इसको आप न उनके अभी भावकों के द्वारा उन बच्चों को विद्ध्याले लाया ले जाया जाता है उन बच्चों के लिए परिवेंग बत्ता और उनके अभी भावकों के लिए एसकोर्ट बत्ता प्रदान किया जाता है इस बत्ते में भी परिवेंग बत्ते की तरह ही आपको पू वारा लाय ले जाए जाता है उसका वीवरान या फिर आप उसное को चुंकर और दोस्तों पिरतिक बऱ्ते का जो चालीश परतिसत्का बच्चे का कार्ड बना हुआ है लिटिकल साथिवेट देटी व menor उसके विदा उसके विना आप फॉरम को आगे रिशित नहीं करें क्योंकि अगर आपके पटेक आप फॉरम डेजिंगे तो आपके बच्चे की फोटो कोपे भी फोरम के साथ में अटेज करनी है अब है इस्टाइपेंड बत्ता दोस्तों इस्टाइपेंड बत्ता प्रतेक बालिका को दिया जाता है अगर उसका 40 प्रतिसत या उससे अधिक का प्रमानपत्र बना हुआ है इसमें किसी भी दिव्यांगता की सरेनी की स्टाइपेंड बत्ता दिया जा रहा है और परिवेन और एस्टोड बत्ता भी कक्षा 1-12 तक के राज के विद्यल्यों में अध्यनरत स्टुडेंट को दिया जाना है इस्टाइपेंड बत्ता में नाम बालक बलिका, पिता का नाम, माता का नाम ये सबी बेसिक डिटेल आप इसमें दिव्यांगता का प्रमान पत्र, उसकी स्रेणी, आदार नंबर, खाता संक्या, IFSC कोड, बेंग का नाम ये सबी डिटेल आप परिवेन और एस्टोड बत्ती की तरह ही फिल करें इसके बाद में क्या बालिका का आदार कार बेंग खाते से जुड़ा हुआ है त आपके जो इस्टाइपेंड और रिडर बत्ती की जो रासी है, वो कई जिलो में स्टुडेंट के खाते में सीधा ट्रांसपर की जाती है, कुछ जगों पर SMC के अकाउंट में ट्रांसपर की जाती है, इसलिए आप बालिका के अकाउंट डिटेल भी आप यहां पर फिल करे और आप इस SMC के डिटेल भी फिल करें, और आप अपने CBO ओफिस में, अगर आपके कोई टीचर लगे हुए हैं, तो आप उनसे सला ले सकते हैं, आप बालिका के हस्ताक्सार, अभी बाउकर के हस्ताक्सार और संस्ताफर्दान का परमानी करण करके आप फोरूं को कम्प्ल अध्यन्रत हैं, तो उन बच्चों को रेडर बत्ता दिया जाना है, रेडर बत्ते में दोस्तों 250 रुपए प्रती महीने की रासी प्रदान की जाती है, और स्टाइपेंड बत्ता का जो फोरूं है, इसमें प्रतिक बालिका को 200 रुपए प्रती महीने की रासी प्रदान की जाती है ंस अधी बत्तों को एक साथ भी बच्चा प्राप्ट कर सकता है अगर बलाइन है तो उस बाली का को बालिका के नाते स्टैपṇंड पलाइन की वज़े से रिड़र बत्ता और वुज़े ले अकेomas इस तरेके से चारों बत्ते को प्रदान किये सकते हैं अगर वालक और टीनों बत्त तेंगे लिडर बत्त है रिटर बत्त और आसर कारसे अगर को इस तरीक से अनुदन तो इसितरने प्रदान है इसी तरीके से आपको सभी बच्चों के फोरम परवाने हैं। रिडर बत्ते में भी आप परिवेन और एस्पोड बत्ते की तरही आपको पूरा फोरम बरना है। उसके बाद में संस्ता प्रदान का प्रमानिक गंड करवाना है। पास्पोर्ट साइज की बच्चे की फोटो अटेज करनी हैं। दोस्कों प्रतिक फोरम के साथ में आपको बालक बालिका के 40 पृतिसय या इससे अदिक का जो प्रमान पत्रव हुआ है। उसकी कोपी भी आपको साथ में अञटजग गरनी है। और अगर आपको चैनल पर दी जाने वाली जान करी पसंद आती है तो आप चैनल को सब्सक्राइब करके डटी वाले बटन में उनको सेलेक्ट करें जिसे कि जब भी चैनल पर कोई नई वीडियो अफलोड हो उसका सबसे पहले आपको नोटिफिकेशन मिल सकें फिर मिलते हैं अब तब के लिए नमस्तार जैहिंद जैमाबादी